हेलो चैंपियंस, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग CBSE बोर्ड के 2023 यानी पिछले साल के सोशल स्टडीज के टॉपर की आंसर शीट से सीखने की कोशिश करेंगे कि जो फाइव मार्कर क्वेश्चंस होते हैं, बेसिकली S.S.T के क्वेश्चन पेपर में जो आपका सेक्शन डी होता है जिसमें फोर फाइव मार्कर क्वेश्चंस होते हैं, उनका आंसर हम कैसे लिखें कि हम फाइव ऑन फाइव पा सकें। तो आइए आ, इस वीडियो को शुरू करते हैं और खूब ध्यान से देखिए और सीखने की कोशिश करिए, सो that आप भी सेवेंथ मार्च को फाइव मार्कर क्वेश्चंस में से फाइव ऑन फाइव लेके आए। चलिए आइए देखते हैं। सो, आज की वीडियो यही है कि how to write long answers like a topper. देखिए होता क्या है ना, लॉन्ग आंसर्स में ऐसा नहीं होता कि आप जो भी मन में आए वही लिख करके चले आओ, इसका एक स्ट्रक्चर होता है। और आप में से ज़्यादातर लोग क्योंकि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं करते, आप लोग पढ़ते खूब हो लेकिन आप में से कुछ लोग ही आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हो, राइट। तो चलिए पिछले साल का क्वेश्चन पेपर है 2023 का, और आप में से जिन लोगों ने पी वाई क्यूज सॉल्व किए होंगे वो पहचान जाएंगे कि ये आ, पिछले साल का ही क्वेश्चन पेपर है। देखिए पिछले साल का एक क्वेश्चन पेपर है, सेट नंबर थ्री है, है ना। ऐसे आप लोगों को भी, अब तो आप लोग BOARD EXAMS के लिए नए नहीं रह गए हो, है ना। चलिए देखते हैं। तो देखिए सेक्शन डी का हमारा पहला क्वेश्चन थर्टी है। क्वेश्चन ये है, plantation workers had their own understanding of Mahatma Gandhi. Question को बहुत ध्यान से पढ़िए, Mahatma Gandhi and the notion of Swaraj. Basically ये कह रहे हैं कि जो प्लांटेशन वर्कर्स थे स्वराज को लेकर के और गांधी जी को लेकर के उनकी एक अलग ही कॉन्सेप्ट था। बेसिकली ये जो स्वराज को लेकर के सोसाइटी के जितने भी अलग-अलग ग्रुप्स थे सबके लिए स्वराज का अलग-अलग मतलब था, ठीक है। तो इसी क्वेश्चन को हमें समझाना है। और बिफोर we प्रोसीड एक चीज आप लोग और ध्यान दे लीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर आपको 120 वर्ड्स में लिखना है। इसका मतलब क्या हुआ, आपको इसका आंसर आपको 15 टू 17 लाइंस and minimum 15 maximum 17 lines में आंसर लिखना है। इससे ज़्यादा आप आंसर, इससे ज़्यादा बड़ा आंसर आपको नहीं लिखना है। चलिए तो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ लिया और देखते हैं कि इसका क्या आंसर है। एक चीज़ और आप लोगों से डिस्कस करना चाह रहा था कि देखिए इसका जो आंसर है, अगर आप N C, N C E R T में देखें तो देखिए एक दो पैराग्राफ में इसका आंसर दिया गया है। ये दो पैराग्राफ हैं, ये देखिए पहला देखिए स्वराज इन द प्लांटेशंस, मैंने जानबूझ करके एनसीईआरटी का ये पैराग्राफ उठाया है। देखिए ये दो पैराग्राफ हैं। अब देखिए अगली स्लाइड में कि जो टॉपर है उस टॉपर ने मतलब कितना दिमाग लगाया है और कितना अच्छे से आंसर को प्रेजेंट किया है। तो आइए देखते हैं फटाफट।
ये बहुत नोट करने वाली चीज़ है। आप भी इसी तरीके से आंसर लिखेंगे तो डेफिनेटली आपको मार्क्स मिलेंगे, है ना। ऐसा नहीं करना चाहिए कि अब इस टॉपिक से क्वेश्चन आ गया, जो भी दिमाग में आ रहा है वही लिखना शुरू कर दीजिए, नहीं, एक प्रॉपर प्लानिंग होती है। अब देखिए कैसे टू पैराग्राफ्स में था, अब ध्यान दीजिए, देखिए। अच्छा एक चीज और, बिफोर वी एक्चुअली स्टार्ट ध्यान दे लीजिए, बहुत ही जरूरी है। जो आंसर शीट होती है उसमें प्लीज आप मार्जिन जरूर बनाएं, वन सेंटीमीटर लेफ्ट में डबल लाइन आप ड्रॉ करेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। It is also part of presentation, so ये ये यूजलेस बात नहीं है, so please pay attention to it. इधर भी आप ये देखिए बनी हुई है, एक्चुअली ये स्कैनिंग आंसर शीट की अच्छे से नहीं हो पाई है, इसलिए आपको दिख नहीं रहा होगा। इस तरीके से आप लाइन जरूर ड्रॉ करें और सेक्शन लिखने के बाद उसे अंडरलाइन जरूर करें और एक या दो लाइन जरूर छोड़ें सो दैट कंफ्यूजन ना हो एग्जामिनर के दिमाग में, because they are in hurry, they are under a lot of pressure to check the answer sheets. तो आपको और उनका काम आसान बनाना चाहिए। देखिए दो पैराग्राफ में एनसीईआरटी में आंसर दिया हुआ था। देखिए उन्होंने क्या किया है, इसको तीन हेडिंग्स बनाई है इस पे, तीन हेडिंग्स। पहली हेडिंग में क्या बनाया, plantation workers and Swaraj, plantation workers and Swaraj, पहली हेडिंग ये हो गई इनकी। दूसरी हेडिंग हम देखते हैं, दूसरी हेडिंग है meaning of Swaraj to the plantation workers, यानी जो प्लांटेशन वर्कर्स थे जो आसाम के टी प्लांटेशंस में काम करते थे, यानी स्वराज को लेकर के उनका क्या कॉन्सेप्ट था, स्वराज को वो कैसे देखते थे। उनके लिए स्वराज तो यही था कि भाई हम जब चाहेंगे अपने घर जा पाएंगे, जो हमेशा इस कन्फाइंड स्पेस में प्लांटेशंस में रह रहे हैं जिससे हम बाहर निकलने की परमिशन ही नहीं मिलती है, है ना। अभी डिटेल में डिस्कस करते हैं। अब तीसरा, तीसरा हेडिंग देखिए, the struggle of the plantation workers, कि उन्होंने क्या क्या स्ट्रगल्स, क्या क्या प्रॉब्लम्स झेली, फेस करी। तो ये देखिए तीन हेडिंग बनाई इन्होंने, राइट। और उसके बाद चलिए हम थोड़ा सा पीछे आते हैं। अब अच्छा एक चीज और आप लोग ध्यान दे लीजिए, जो टोटल टू पैराग्राफ था उसको क्या किया उन्होंने पॉइंट्स में बनाया है। अच्छा, जो कि इसमें आंसर शीट की स्कैनिंग ठीक से नहीं हो पाएगी, हो पाई है, इसलिए आपको देखने में दिक्कत हो सकती है, इसलिए मैंने एनसीईआरटी भी अटैच कर दी है, तो आप उसको पढ़ करके देखेंगे तो सारा एनसीईआरटी ही लिखा है, अपनी तरफ से कुछ नया ऐड नहीं किया है। अब देखो पॉइंट्स में बना दीजिए, point one, point two, point three, point four. अच्छा एक चीज़ और आप लोग ध्यान दीजिए, ये देख पा रहे हैं आप लोग, हर पॉइंट के बाद एक एक लाइन छोड़ी गई है, please pay attention to it, ठीक है। यहाँ ही नहीं, अगले, अगले आ, अगर आप स्लाइड में देखें, यहाँ भी देखिए हर पॉइंट इन्होंने टोटल क्या किया, टेन पॉइंट्स बना दिया है, है ना। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं और हेडिंग डाल के उसे अंडरलाइन करना है। और देखिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मूविंग इन एंड, क्या लिखा है, Swaraj meant moving in and out freely from the constraints of plantations they were kept in. उसके बाद देखिए it meant retaining a link with, जिस विलेजेस से वो आए थे, जो कि उनको रियली परमिशन मिलता था, घर जाने ही नहीं दिया जाता था। They were made to work you know in the plantations without any permission to you know to be in the contact of uh, their people और to go to their villages, permission और रेयरली ग्रांटेड, राइट। इस तरीके से आप लोग अच्छे से पढ़िए और सीखने की कोशिश करिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग लेने वाले हैं। ये तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो क्वेश्चन नंबर हमारा 30, 31, 32 एंड 33, बेसिकली ये 4 क्वेश्चंस होते हैं और आपको चारों बुक से आते हैं। तो ये पहला वाला क्वेश्चन हमारा हिस्ट्री से, से था। दूसरा क्वेश्चन हमारा है पॉलिटिकल साइंस से, जिसमें हम लोग करने वाले हैं हम्म, क्वेश्चन नंबर दिस 31 का ए। अच्छा, एक चीज और है कि ये जो हमारी चारों बुक्स हैं इसमें सब में आपको ऑप्शन मिलेगा, तो जो आपको लगे कि जिस क्वेश्चन का आंसर आपका सबसे अच्छे से तैयार है वही आपको देना है, ये भी एक स्ट्रेटजी है, राइट। तो इसमें 31 का ए देखते हैं, analyse the conditions under which democracy, democracies accommodate social divisions. Basically जो सोशल डाइवर्सिटी होती है वो उसको कैसे एकोमोडेट करते हैं डेमोक्रेसीज में। हमारे यहाँ देखिए कितने सोशल डाइवर्सिटी है और हम लोग उसे, और हम लोग डेमोक्रेटिक कंट्री भी हैं, तो कैसे इसको हम एकोमोडेट करते हैं। चलिए आइए देखते हैं, राइट। अब देखिए हम अगेन हमारे एनसीईआरटी में दो पैराग्राफ दिया हुआ है, लेकिन टॉपर ने इसको कैसे, अ, अच्छे से मैनेज किया है। बेसिकली आपने पिछली स्लाइड से आप लोगों ने देख लिया कि पॉइंट्स में आंसर्स को लिखना है, भले पैराग्राफ में आपने लर्न किया है, वैसे ना अगर आप लोग पॉइंट्स बना के लर्न करो तो लर्निंग भी काफ़ी ईजी हो जाती है, राइट। तो पॉइंट्स बना के लर्न करिए। बेसिकली आप रिवीजन करेंगे, लर्न तो आप लोगों ने कर ही रखा होगा, रिवीजन करेंगे तो रिवीजन पॉइंट्स में ही करिए एंड पॉइंट्स में ही लिख करके आइए, राइट। लेकिन जहां आप कॉन्फिडेंट नहीं है, आपका पॉइंट सही है, वहां पैराग्राफ में लिखे, नहीं तो वो मिस्टेक हाईलाइट हो जाएगी, you will lose the marks. चलिए देखते हैं। सो, अगला है, अब देखिए इस ये जो इन दो पैराग्राफ्स थे इनको उन्होंने कैसे, टॉपर ने कैसे मैनेज किया है। दो, दो हेडिंग डाल दी। पहली हेडिंग क्या डाली, accommodation of social diversity in democracy. Again देख लीजिए, फिर पॉइंट बना दिया, इस पे चार पॉइंट बना दिया, 1 2 3 4 5। अगेन देखिए, ये देखिए लाइन छूटी हुई है, हालांकि इसमें ये लाइन छूटी हुई है। इसे एक्चुअली लाइन छोड़ने से क्या होगा ना कि एक तो देखिएगा एग्जामिनर को कि आपने बहुत साफ साफ लिखा है और ही और she will be pleased, क्योंकि प्रेजेंटेशन आपका काफ़ी इफेक्टिव हो जाएगा ना, तो साफ सफाई मेंटेन रखें। अगर मान लीजिए कोई गलती हो भी जाती है तो उसको बहुत ज़्यादा, आ, मतलब इस तरीके से काट पीट के नहीं करना, बस सिंपल क्या करिए, एक हल्की से ऐसे लाइन चला दीजिए। चलिए हम अगला स्लाइड देखते हैं इसी क्वेश्चन का। देखिए दूसरा हेडिंग क्या बनाया गया है, दूसरा हेडिंग ये रहा इसी क्वेश्चन का। दूसरी हेडिंग क्या हो गया, कंडीशंस, आप देख सकते हैं conditions for accommodating social diversity. तो दो हेडिंग बना दिया, इसमें देखिए पॉइंट बना दिया, और देखिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है हेडिंग को भी अंडरलाइन किया है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे हम लोग कीवर्ड बोलते हैं वो भी अंडरलाइन किया है, और एग्जाम्पल्स वगैरह जो पॉसिबल उसे आप जरूर दीजिए, है ना।
अच्छा हाँ, एक चीज़ और याद आया कि आप लोगों का एक क्वेश्चन होता है कि सर बोर्ड के एग्जाम में जो कि S.S.T में ढेर सारे सेक्शन है, किस सेक्शन से क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करना शुरू करिए। अच्छा, जो क्वेश्चन है ये आपका काफ़ी वाजिब भी है, ये लॉजिक, लॉजिकल क्वेश्चन है, क्योंकि आ, अगर एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के थ्रू काम करें आप, बिकॉज क्योंकि इसमें आपका केस बेस्ड क्वेश्चन भी होता है जो कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है, और जानते हैं आप केस बेस्ड क्वेश्चंस में आ, एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर ऐसा मिलेगा जो क, जिसका आंसर वो ना आपको उस पैसेज में मिलेगा ही नहीं, राइट। तो इसकी भी एक स्ट्रेटजीज होती है। आ, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि भाई बोर्ड के एग्जाम में, S.S.T के बोर्ड के एग्जाम में आंसर को लिखने की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। बेसिकली हम किस सेक्शन से बोर्ड का क्वेश्चन अटेम्प्ट करना शुरू करें। अगर ज़्यादा नंबर में कमेंट्स आता है तो इस पर भी एक वीडियो मैं फटाफट बना दूंगा। फिलहाल चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है ज्योग्राफी से। और क्वेश्चन ये देखिए, ये एग्री AGRICULTURE वाला चैप्टर तो आप लोगों ने बहुत ध्यान से पढ़ ही रखा है। आई क्वेश्चन इज दिस, इसमें बी टॉप ने बी को सॉल्व किया, इसलिए हम बी क्वेश्चन को लेते हैं। Explain the features of intensive subsistence, इसको तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है। Intensive subsistence farming and plantation farming. इस अगेन देखिए, intensive subsistence farming and plantation farming, plantation ये रहा। अब देखिए इन्हीं चीजों को यूज करके टॉपर ने देखिए क्या किया है। <clears throat> ये आ, हमारी बुक में पैराग्राफ के फॉर्म में दिया है, लेकिन टॉपर ने क्या किया, कितना अच्छे से पॉइंट्स बना के लिखा है, राइट, और Full Marks मिले हैं। आइए देखते हैं। अरे हाँ, ज्योग्राफी से याद आया, बेसिकली AGRICULTURE के चैप्टर से याद आया कि जो MAJOR CROPS हैं और किस सीजन में कौन कौन, किस सीजन की कौन सी क्रॉप है, जैसे कि रबी की, खरीफ की, इसमें ना आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। DIFFERENT CROPS को प्रोड्यूस करने वाले कौन कौन से MAJOR STATES हैं, इस पर एक, एक मैंने बहुत ही अच्छी टिप्स एंड ट्रिक्स बना रखी है जिसकी हेल्प से आप चुटकियों में वो इन सब चीज़ों को याद कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको MAJOR PULSE PRODUCING STATES जानने हैं तो आपको परेशान नहीं होना है। MAJOR PULSE PRODUCING STATES को याद करने के लिए मारा मौका, तो जितने इस मारा मौका ये जो दो शब्द आया इसमें सारे इंडिया के MAJOR PULSE PRODUCING STATES के नाम आ गए, राइट। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं, राइट। और इसके अलावा हाँ, ज्योग्राफी से एक चीज़ और याद आ गई कि जैसे कि आप लोग जानते हैं हिस्ट्री में केवल एक ही चैप्टर से मैप आ रहा है, नेशनलिज्म इन इंडिया। अगर मैं आपको बोलूं उसी तरीके की ट्रिक हम ज्योग्राफी में भी यूज कर सकते हैं। ज्योग्राफी में केवल चार चैप्टर पढ़ करके आप ज्योग्राफी के मैप के पूरे थ्री के थ्री मार्क्स ला सकते हैं। कैसे? तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई, हुई है, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग उसे जरूर देखें। आपको मतलब ज्योग्राफी के हैं तो टोटल सेवन चैप्टर्स, लेकिन मैप केवल सिक्स चैप्टर से आएगा। आपको पूरे सिक्स भी नहीं पढ़ने, केवल फोर पढ़ करके, लेकिन इन फोर चैप्टर्स के मैप को खूब आप अच्छे से तैयार करिए। और किन फोर चैप्टर्स को पढ़ना है उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो खूब बढ़िया अच्छे से तैयार करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो इस क्वेश्चन का आंसर हम लोग डिस्कस करते हैं कि intensive subsistence and plantation farming के फीचर्स को हम देखते हैं। तो चलिए देखिए, टॉपर ने कैसे दिया हुआ तो पैराग्राफ के फॉर्म में था, लेकिन टॉपर ने क्या किया, उसको पॉइंट वाइज कैसे बनाया। देखिए पहला इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, हेडिंग को आप जरूर अंडरलाइन करिए, उसके बाद लीव अ लाइन, उसके बाद पॉइंट्स बना दीजिए। अब अगेन फिर से रिपीट कर रहा हूं, आप लोग इसको जरूर फॉलो कीजिए, हर पॉइंट के बाद एक लाइन छोड़िए, इससे it looks neat and clean, और नीट एंड क्लीन सबको अच्छा लगता है, राइट। अब देखिए वही सारे पॉइंट्स लिखे हैं कि it is characterized by the high use of H Y V seeds, insecticide, pesticide, fertilizer and all. ये सब पूरी एनसीईआरटी की ही लाइन लिखी है, बट प्रेजेंटेशन, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है। तो है सब कुछ एनसीईआरटी की ही लाइन, बाहर से कहीं से कुछ नहीं लाया गया है। अब देखिए दूसरा, प्लांटेशन फार्मिंग के फीचर लिखे गए हैं यहाँ पे, है ना। अब देखिए जो कीवर्ड्स हैं इसको देखिए, कीवर्ड्स इसको अंडरलाइन किया, देखिए बनाना, रबर, टी, कॉफी, है ना। इंटरफेस, उसी में आप लोग जानते हैं इस वाले में प्लांटेशन फार्मिंग में है ना, it is interface between agriculture and industry, है ना। तो इस तरीके से, and food crop as well as commercial, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे यूज करके खूब बढ़िया ध्यान से आ, आप क्वेश्चन पढ़िए, फिर टॉपर की क्वेश्चन पढ़िए, पहले बोर्ड का जो क्वेश्चन पेपर है इसे क्वेश्चन को पढ़िए, फिर आप एनसीईआरटी की बुक में पढ़िए कि भाई इस टॉपिक पे क्या लिखा है, फिर आप टॉपर की आंसर शीट पढ़िए, तब आपको पता चलेगा कि गिवन बुक में जो गिवन इंफॉर्मेशन है उसको हम कैसे मैनिपुलेट करते हैं, कैसे मॉडिफाई करते हैं बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। दोस्तों अगर इस वीडियो आपको यूजफुल लगी हो please subscribe let's score 100 and video को लाइक जरूर करिए। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।